Hey everyone welcome to my channel let's talk with Sunita. So आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ kashmiri dam alu ki recipe जिसके लिए मैंने छोटे वाले आलू ले लिए हैं, धो के छील के उसको छील के अच्छे से धो लिया और उसको, उसके साथ मैंने लिए हैं दो बड़े टमाटर, एक प्याज, एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है, तेज़ पत्ता लिया है और चार से पाँच बादाम लिया है। आप उसकी जगह काजू भी ले सकते हैं। और उसको तेज़ आँच पे प्रेशर कुक होने के लिए रख दिया और उसके बाद ये ये हो गया, प्रेशर कुक हो गया है तो इसको स्ट्रेन कर लिया है प्याज और टमाटर और बादाम को और आलू को भी अलग ठंडा होने के लिए रख दिया है हमने। फिर उसमें फोक के हेल्प से उसको कट, वो करेंगे और <clears throat> ताकि मसाले जो हैं वो अच्छे से उनमें रच जाएँ। और उसके बाद देखिए ये इसको फोक के हेल्प से हम सब सारे में ऐसे छेद कर देंगे इसको और इसको अच्छे लाल होने तक इसको तल लेते हैं। और दो बैच में तली जाएँगी जितनी भी हैं तो दो बार में इनको तल के हम निकाल लेते हैं साइड पे। और फिर उसके बाद उसके बाद हम एक मसाला तैयार करेंगे जो कि इसके लिए इस इन आलूओं को कोट करने के लिए हमें चाहिए होगा। सो इसके लिए मैंने ले लिया है यहाँ हल्दी और नमक लाल मिर्ची पाउडर लिया है, जीरा पाउडर लिया है, धनिया पाउडर लिया है और गरम मसाला पाउडर लिया है। इन सबको अच्छे से मिक्स कर दिया है। उसके साथ मैंने ले लिया है एक से दो चम्मच दही, जिनको अच्छे से मैं मिक्स कर दूँगी और इन आलूओं के ऊपर जो हमने फ्राई किए हैं उनमें डाल दूँगी। पहले तो हमने ये आलू ले लिए हैं, उसके ऊपर ये डाल के अच्छे से और इनको साइड में रख देंगे। और फिर हम अब करते हैं अपनी ग्रेवी की तैयारी, जिसके लिए हमने जो प्याज और टमाटर बॉयल किए थे उनको ले लिया है और बादाम भी है उसमें तो छील के उनको भी ले लिया है, बादाम को भी उसका प्यूरे बना लिया है यहाँ पे। और कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया और गरम हो जाए तो उसमें डालेंगे धनिया और साबुत धनिया और जीरा। अब ये तड़क जाएँगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, एक प्याज जो हमने कट करके रखा था उसको तड़के में डाल देंगे। और हमने लहसुन और हरी मिर्ची अदरक भी कूटे थे, वो भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, ये भुन जाएगा अच्छे से तो हमने प्याज और टमाटर का प्यूरे जो बनाया था उसको छान लेंगे अच्छे से। तो देखिए इससे हम अच्छे से इसको छान लिया है। उसके बाद इसमें जो बेसिक मसाले जो हमने पहले भी आलूओं में डाला है, वो बेसिक मसाले हम इसमें भी ऐड कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो मैंने इसमें भी डाल दिया है, वही चीज़ें थोड़ी थोड़ी इसमें भी डाल दी है। और उसके बाद इनको अच्छे से फ्राई करेंगे मसाले के साथ। तो ये देखिए, ये भून के कितने अच्छे से रेडी है। और जिन, जिस पानी में हमने आलू, प्याज, टमाटर को बॉयल किया था, वही पानी को ले लेंगे, उसको फेंकेंगे नहीं, उस, वो पानी हमारा स्टॉक का काम करता है। उस पानी को हमने इसमें ऐड कर दिया है और 10 मिनट के लिए इसको ढक के हम उबलने देंगे, पकने देंगे।
तो ये जब अच्छे से पक जाएगा दस मिनट तक, और ये देखिए ये पानी इतना बच गया है, उसको मैंने साइड में रख लिया है। बाद में कोई सब्ज़ी या दाल बनाऊँगी तो उसमें ये डाल दूँगी। तो और ये देखिए ये अच्छे से हो गया, इसमें हम ऊपर से थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे और एक चम्मच घी डालेंगे। घी से अच्छी खुशबू भी आ जाएगी और ग्लेज़ भी आ जाएगा। मैं क्रीम का यूज़ नहीं करती हूँ, मैं कोई सब्ज़ी या दाल में ऐसे ही घी डालती हूँ ऊपर से और इसको प्लेट में हम सर्व कर लेंगे अच्छे से। तो प्लेट निकाल लिया, उसमें सर्व कर लिया है। ऐसे और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और, और मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you.